हेलो एवरिवान वेलकम टू माई चैनल सुरेश्टा गुपता प्यारे विद्यार्थियो साधा जो आज दा टॉपिक है नरेशन बहुत ही इंट्रेस्टिंग है ये टॉपिक ता साधी जिंदगी दा एक एहम हिस है ये दे तो बिना शायद साधी जिंदगी दे विच कोई कर दे आ टे फेर उन्ना गल्ला नूँ होर इंसान न देनाल वि संजा कर दे ये उन्ह टा कसी सनेहे भी पचाँने है गलबत दा ए तरीका ही नि favor कुण है कि वर्क सर्फ सिर्फ हैं है के जदों असी होर व्यक्तिय दिनाल उनना दी गल्बत कर देया जा उनना उस नेहा पचाओ देया तक कदे असी दुझया नल गल्ना कर दे हुई शब्दां दी अदला बदली कर लने तक कदे असी ओही शब्दां दा इस्तेमाल कर लने जदों असी सेम ओही शब्द वर्त द ता इसनू, इंडिरेक्ट स्पीच कहने या, ता प्यारिव दियार थियो, आज ज़िए इस वीडियो दे विच, गल्ला करदे करदे ही अपना नरेशन सिखांगे, ते आओ, होने के अपना एक्जेम्पल लेके, डिरेक्ट ते इंडिरेक्ट स्पीच दा फर्क जान देया, इस इसे एक्जेम्पल दे विच, निन्नी ते एकम दो फ्रेंड्स है, जो के हॉस्टल च रहा रही है, निन्नी अपनी फ्रेंड एकम नो कहन दिया है, I am going to my village, मैं अपने पेंड जा रही है, ता एकम अपनी फ्रेंड निनी दा ए मैसेज सुन दिया है, ते ए मैसेज वो अपनी इसे एकम निन्नी दा मैसेज टीचर नो किस तरीके दिया है, अव देखने है, पहले केस दे विच एकम टीचर नो एकम अपने पेंड जा रही है, ता एस केस दे विच आप की देखने है, कि जेड़े शब्द एकम ने वरते है उने ओही सेम शब्द एदे विच्छ यूज किते है जेड़े निन्नी ने उसनों कहे सी एस मैथड नू फिर अपकी कहांगे डायरेक्ट सपीच जां फिर एकम दूसरे तरीक के नाल टीचर नू होर की कह सकती है के निन्नी ने कहा सी के ओ ओ मतलब निन्नी अपने पेंडर जा रही सी ये जड़ा method है फिर एनू अपकी कमांगे indirect सो एकता हो गया direct speech ते दूसरी होगी indirect speech ते चलो होना आपके sentence देख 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 निनी सेट टू एकम I am going to my village sentence दा ओ हिसा जड़ा पुठे कमें देख देख है आपार्ट येनू अपके निया reported speech ते sentence दा ओ हिसा जड़ा इनना पुठे कमें तो बार है ये देख जो वर्ब है उनू अपके निया reporting वर्ब ये जड़ा वर्ब हुंदा है ये reported speech नू introduce करांगे ते जड़ों अपका इस sentence नू indirect speech देविच बदल देआंगे ओदो की की changes आनगे एक ता आज ड़े पुठे कम में लगे हुए है ये हट जानगे नमबर दो ये थे एक conjunction लगजेगी कोई न कोई ता हुन अपका इनना दी गल करदे है के जड़ों अपका इनू indirect speech देविच चेंज करने है ता ओस वेले केड़े केड़े रूल है जड़े ओ लगदे है बिलकुल सिद्धे ज़े तरीके नाल अपका इनना रूल्स नू करांगे बहुत अपका उलजा दे विच नहीं जाना ता डिरेक्ट स्पीच नू इंडिरेक्ट स्पीच विच चेंज करनदा रूल की है ता सब तो पहलना से संटेंस नू विखांगे संटेंस दे बार अगर वर्ड सेड लगए सेड मीनिंग पास्ट लगए ता फिर अपां कॉम्मे अमली स्पीच दे अंदर जे कर वर्ब दी फर्स्ट फॉर्म लगई हुई है उन्हों अपां सेकंड फॉर्म चेंज कर देने पर जे वो पहलना ही सेकंड फॉर्म लगई वर्ब दी थर्ड फॉर्म दे विच चेंज कर देने हैं पर जे कर पुठे कौम्य तो बार जिन्नों के अपार रिपोर्टिंग वर्ब करने हैं वो से वर्ड लगया है मतलब की है ये प्रेजेंट जां फ्यूचर लगया है तां संटैंस दे अंदर पुठे कौम्य दे अंदर जड़ा मर्जी वर्ब होवे ओ कदे वी चेंज नहीं होंदा तो बिटा एक होर अक्सेप्शनल केस होंदा है संटैंस दे बार चाहे अपने कुले प्रेजेंट होवे पास्ट होवे चाहे फ्यूचर होवे मतलब पामे से लगया होवे पामे सेड लगया वा होवे कोई फरक पहला भी कोम दिसी ते होन भी कोम दिया एक यूनिवर्सल टूथ है इस्टोरिकल फैक्ट एदि अपन ए सोची वी पार्त उनिसो संताली दिवेच अजाद होया ताई बिल्कुल एक कस्चाहि है इस्टोरिकल फैक्ट है तीसरा है कोई हैबिट है मैं हारोज स्कूल जानता ह मैं हारोज मंदर जानता है इस तरह दि अगर कोई वी चीज है पुठे कोम में दिवेच यूनिवर्सल टूथ जान हिस्टोरिकल फैक्ट जान कोई है बेट ता ओदों भी जदों अपन डिरेक्ट स्पीच नूं इंडिरेक्ट स्पीच वेच चेंज कर दें ता नो चेंज ओ आउफ वर्ब कदों जिपा में बार प्रेजेंट है पास्ट है चाहे फ्यूचर है मतलब बार पामें से है पामें सेड है पर कोई वी अपनी पुठे कोम में वाली स्पीच दा टैंस सो उस विले चेंज नहीं होएगा टेंस चेंज कर दों तो बाद रूल नंबर दो होँद है अबाउट परसंस तब परसंस दी जान कर हुनी बहुत ज्यादा ज़्रूरी है फर्स्ट परसंस होंदे है आई माई मी वी अवर अस मतलब के मैं जान सादा second person हों देया है you your you second person you दनाल मतलब तोहड़ा तीसरा हों देया है he she it इननों पर third person कहने है होन अपर देख देख देया है कि persons change कि में करने है तो सब तो पहला अपाई inverted comment देख जड़ी word लगे हुए है वोच देख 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 देखो आई यह जड़ा first person है first person नों हमेशन आपा बूलन वाले देनाल change किता जन्द है I change होएगा she देनाल in second sentence he is saying to her I'll help you with money तैद विच inverted comment विच फिर word है I I फिर first person है तो यह आपा change करांगे बूलन वाले देनाल he देनाल sentence number four देख विच विखो फिर देख inverted comment दे अंदर लगया हुए I जड़ा के first person है first person ने change होना है बूलन वाले देनाल मतलब के she देनाल पर जदो पर sentence number three दे गल कर दे है ता three दे विच की है के जड़ा बूलन वाला है वो boys है ते सुनन वाला मी है ठीक है ता अंदर inverted comment दे अंदर आपा जदो word देखने है यह दे विच लगया हुए I U है के second person जड़ा second person होनदा है यह बदले आ जानदा है यह दे जड़ी change होएगी सुनन वाले नाल मी नाल होएगी इससे तरह sentence number four दे विच विच विखो यह दे विच वर्ड inverted comment चेक वर्ड लगया यू यू कौन है second person second person किदे नाल बदले आ जाना है सुनन वाले नाल मी दे नाल बदले आ जाना है next है बटा है rule number three जदो सी direct speech नो indirect speech विच चेंज करते हैं तर साड़े कोले कुछ time ते position दे वर्ड सुन दे है जड़े के सान नो change करने पहन दे है for example है this that which change होजेगा these those दे विच चेंज होजेगा इस तरह today जड़ा वो that date चेंज होजेगा tomorrow next day जड़े विच चेंज होजेगा next week ज़ा next month the following week जड़े विच चेंज होजेगा इससे तरह तुसे बखी ले स्ट्री विच के सारे words चेंज कर सकते हो अपा rules लगांदे हुए questions वालो करते है question number one she said to me I will go to Delhi next week तब ते देखो इस अपा की करना है गया पहला जड़ा said to है यह past है said to अपा told बना लेना she told me फिर एथ अपा एक word लगाना that जड़ अपा that लगा मांगे ता आवला कॉमा ते उपर वाले दुन्नों कॉमे inverted कॉमे जड़े यह हटा देने है यह हटा देने she told me that उस तो कि देखो inverted comment which word लगा आई आई हागा first person इनू अपा change किता she नाल that she will we वाले नू अपा वी टूच कर देऊ she will बन गा would जड़ो अपा वेल नू वोड़े चे चेंज करता था go as it is जिमें हागा उमी लगजेगा she would go to दिल्ली next week नू अपा लेह दांगे दा फॉलिंग वीक so सड़ी जड़ी option आ रही है that is number C हुंत उसी options देविच वेखो की की mistakes आई है पहले देविच देखो की है said to दा बनाता ने told okay हो गया लेकिन उस सो बाद जड़ा वेल सी दा पास्ट नी किता वेल दा वोड़ करना सी आगलती है हो दी second number दे विच की है she told me that she would go to Delhi इत्यों ने की किता next week नूँ चेंज नी किता इत्य लगना सी दा फॉलिंग वीक so सड़ी option ता ही number C next is Rajan said to him I returned your book yesterday said to the Pavanalya told Rajan told him फिर लगेगा that I नूँ अपा चेंज करना है Rajan Dinal Rajan कौन है? that he इत्यों लगेगा V2 V2 नूँ अपा करना है had plus V3 that he had returned your नूँ अपा चेंज करना सीगा him Dinal इत्यों लगे इत्यों लगेगा his his book yesterday दा बन जेगा the previous day so अगर आपा a switch right option देखने है तक की बन रही है number C ये दे विच ये दे विच बक्की सारा ठीक सीगा said to know ने change नहीं किता B दे विच आपकी देख्या है एथ पहला part right है लेकिन एथे head देना लोने V1 लगाती ए गलत हो गया दा आ गलती है दे विच ते पहले part विच एथे गलती है तीस अपना right है next है number 3 my sister told me I have to finish my work before 5 o'clock today ते दे विच ये बिटे said to know आपकी चेंज किता तोल दे विच I word change होएगा my sister नाल ते my we एदे नाल ही change होना है first person है दोनों एदे नाल change होनगे have जड़ा है ए वर्ब है V1 है have the past होनदा had so अप अपनाने इस दा की बनदा है my sister told me that I know पचेंज किता she बन गया she have the past होगय had जदों अपन have the past had कर देता है उस तो की कोई वर्ब दुबारा नहीं change होना she had to finish एथे finish दा कुछ होर नहीं बनना एथे to finish as it is लगना है my दी जगा ते लग गया her work before 5 o'clock today today बांजेगा that day so अप आप्शन देख देए पहले दिविच विखो की यह उने said to नहीं दिविच चेंज ही नहीं किता यह नहीं चाईदा सिया change करना ते नहीं किता नहीं said to नहीं ता आगलती होगी दिविच second way my sister told me that she had to finish our work before 5 o'clock that day यह बिल्कुल ठीक लग रहे अगला भी वेह लनेया my sister told me that she had to 2 तो बाद इत्यों नहीं finished करता 2 तो बाद हमेशा वी वानने लगता है so आगलती होगी next time my sister told me that she had to finish our work before 5 o'clock नवड़े दिविच आगलती होगी so अपनी right option है B next time number 4 the teacher said to the students you must attend your classes regularly एथे वी की देहनेया said to बाद गया told you लग गया second person students ते नाल चेंज होने your वी second person students ते नाल चेंज होने the answer की बाद गया है the teacher said to बाद गया told the students that you न पा students नाल चेंज की ते बाद गया they must attend your दा बाद गया their classes regularly तब बेटा पाहून options नू देख देख दे है पहली देख की है the teacher told the students said to change होके told बन गया that they you नू चेंज की तसी they बन गया they must attend their classes regularly यह मैंनो बिल्कुल ठीक लगदा है बाक्की भी देखने है the teacher tell the students यह दे विच्च आ गलती है थे tell नहीं आ सकता said to दा बदल के told ही होना है so गलती भी निपता लगगी the teacher told the students पहला पार्ट ठीक है that you must attend their classes यह दे विच्च यू नहीं लग सकता you नू अपच चेंज करना सी students दे नाल तब नेंगा they तीसरे विच्च ए गलती है चौत्थे नू देखिए the teacher told the students that they must attended their classes regularly यह थे ने attended करता actually जड़ा must है must दा we one must है must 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 एही रहेगा जिस तरह can the past could हुंदा है have जा has the past had हुंदा है इस तरह must the past must ही हुंदा है so सड़ी जड़ी first option है वो बिलकुल ठीक है must दे नाल attend ही लगेगा प्यारे विद्यारतियों अमीद है तो आनू change of narration अच्छी तरह समझ आगे होंगे बिटा अगर वीडियो नू एक वरी सुनके rules याद नहीं हुंदे ता इस वीडियो नू कट टकट दो तरन वार विखो ता के ता आनू सारे rules याद हो जान ते ता आनू change of narration करने easy लगन thank you have a nice day